यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ संगम नगरी इलाबाद में होने वाले आर्दकुम्ब मेले में पहली बार पाँच दलित महिलाओं को महमनलेश्वर बनाये जाएगा ये बातें अखिल भारते अखाड़ा परिश्वत के अध्यक्षिम महंत नरेंद्रिगिरी महाराज ने बताई उन्होंने कहा लोगों का धर्म के प्रती रुजान बढ़ रहा है महिला संतों को उनकी योगिता के अनुसार जिम्मेदारियां दी जाएगी इसके अलावा 221 दलित महिलाएं और 300 दलित परुष सन्यास लेकर जुना अखाड़े में शामिल होगे ऐसा पहली वार होगा जब एक साथ इतनी बड़ी संख्या में दलित महिलाओं को संत बनाये जाएगा इसके साथ ही महामनलेशवर ने बताया कि राजतेलक समहरों में सदस्य वैदे कमंतरो चारण के बीच सर मुनवाकर अखाड़ा परमुक्ष से दिक्षा सुईकार करेंगे और इसके बाद सन्यासी अपना-पना पिंड़ दान करेंगे तो आपको बता दे पहली बार ऐसा वाक्या सामने आया है जब पांच दलित महिलाएं महामनलेशवर बनेगी महामनलेशवर नरेंदर गिरी ने इस बात की जानकारी दी है और पहली बार 221 लोग जो दलित लोग हैं वो इसमें शामिल होंगे जूना-खारे में महिलाएं शामिल होने वाली है और 221 इंके संख्या बताई जा रही है तो कहीं न कहीं ये पहली बार हो रहा है जब इतनी बड़ी संख्या में दलित महिलाएं जुना खाड़े में एक साथ शामिल होंगी और इस बात की जानकारी महामनलेश्वर नरेंदर गिरी ने दे है अपको बतादे 2019 में महाकुम का अंगाज होने वाला है महाकुम हिंदो का एक प्रमुख मेला होता है जिसे आप अंतरिक्ष से भी देख सकते हैं ये मेला इतना बड़ा होता है और अपनी जनसंख्या को लेकर ही इस मेले का चौतरफा नाम भी है ये अपन्टरफ्ट से ये अंगा झालत्रफ मेला होता है